K K Pathak जी दिल्ली गए हैं तो नए अधिकारी आएंगे, करेंगे काम, चिंता नहीं करें आप।
सर सर विपक्ष लेकिन K K Pathak के कार्यों को जांच करने का आदेश कर रहे हैं।
विपक्ष विपक्ष का कोई महत्व है जी। अधिकारी और मंत्री आते और जाते रहते हैं, व्यवस्था और संस्था चलती रहती है, चिंता ना करें।
अगले एसीएस आएंगे तो क्या लग रहा है वो शिक्षा मंत्री की बात को सुनेंगे, क्योंकि ये तो नहीं सुन रहे थे अब तक।
सारे को सुनने पड़ते हैं, सारे को काम करने पड़ते हैं, नहीं तो उनको जिस तरह की दवा होती है वही दवा दिया जाता है। विपक्ष सदन चल रहा है, सड़क पे जा रही है और सड़क पे कह रही है कि जनता को कुचल दो, रौंद दो, ऐसे विपक्ष को क्यों जनता रखेगी?
नहीं सत्रह मई की जांच करवा
सत्रह महीना में कुछ नहीं हुआ, सब छलावा और दिखावा है। सत्रह महीना के अंदर एनडीए के द्वारा किए गए कार्यों को पुनर् किया गया और मुख्यमंत्री जी ने काम किया।
K K Pathak जब से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव बने उस समय से विवादों में घिरे रहते थे और अपनी मनमानी करते रहते थे। पूर्व शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर की भी बात नहीं सुनते थे और अपनी मनमानी में लगातार लेटर और फरमान जारी करते रहते थे। लेकिन देखिए सरकार बदल गई, उसके बाद भी उनकी मनमानी जो है कम नहीं। यहाँ तक कि बिहार के सीएम नीतीश कुमार की भी बात को उन्होंने नहीं सुना और उसका भी अब माना कर दिया। लगातार विपक्ष इसको लेकर के जो है हमलावर था और सीएम नीतीश कुमार और बिहार सरकार पे वो कह रहा था कि देखिए जिस तरीका से बिहार के सीएम नीतीश कुमार हैं और उनकी बात को नहीं सुन रहे हैं तो इससे साफ तौर पे पता चल रहा है सीएम नीतीश कुमार का इकबाल खत्म हो गया है, इसीलिए K K Pathak इनकी बात को नहीं सुन रहे हैं। अब देखिए शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव K K Pathak की जो है केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पे भेज दिया गया है, यानी शिक्षा विभाग से उनकी छुट्टी हो गई है। अब इसी को लेकर के जब सवाल किया जाता है बिहार सरकार के पूर्व मंत्री हैं बीजेपी विधायक रामसूरत राय से, तो उन्होंने कहा है कि देखिए सुनना तो पड़ेगा, नहीं सुनेंगे तो दवाई होगी। क्या कुछ कह रहे हैं रामसूरत राय, सबसे पहले आप वो सुने।
सरकारी प्रक्रिया है और वो बिहार सरकार के अधिकारी नहीं है, मतलब भारत सरकार के अधीन आते हैं। समय समय पर सभी अधिकारी सीनियर होते हैं और अपने अपने प्रक्रिया के अनुसार, अपने शिक्षा के अनुसार ड्यूटी में जाते हैं, तो कोई नई बात नहीं है।
सर टाइमिंग को लेकर अभी तक कोई लेटर नहीं जारी किया गया है और सुबह से चल रहा है।
बिल्कुल चिंता न करे, जब माननीय मुख्यमंत्री जी ने कह दिया है सारी व्यवस्था दुरुस्त हो जाएगी।
विपक्ष के नेता
K K Pathak
K K Pathak ने बात नहीं सुनी सर।
जो कार
अरे नहीं सुनी तो सुनी जाएगी। K K Pathak जी दिल्ली गए हैं तो नए अधिकारी आएंगे, करेंगे काम, चिंता नहीं करें आप।
सर विपक्ष लेकिन K K Pathak के कार्यों को जांच करने का आदेश कर रहे हैं।
विपक्ष विपक्ष का कोई महत्व है जी। विपक्ष सदन चल रहा है, सड़क पे जा रही है और सड़क पे कह रही है कि जनता को कुचल दो, रौंद दो, ऐसे विपक्ष को क्यों जनता रखेगी?
नहीं सत्रह महीना में जो कार्य किए गए आप मंत्री की जांच करवा
सत्रह महीना में कुछ नहीं हुआ, सब छलावा और दिखावा है। सत्रह महीना के अंदर एनडीए के द्वारा किए गए कार्यों को पुनर् किया गया और मुख्यमंत्री जी ने काम किया है।
नहीं और अधिकारी की।
K K Pathak के काम को लेकर के आप लोग कह रहे थे कि शिक्षा में सुधार कर रहे हैं, क्या लग रहा है वो चले गए हैं, अब भी सुधार होगा?
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल दूसरे अधिकारी आएंगे और उसे बेहतर सुधार करेंगे। अधिकारी और मंत्री आते और जाते रहते हैं, व्यवस्था और संस्था चलती रहती है, चिंता ना करें। और भी जो बेहतर हो सकता है जनता के हित में, विद्यार्थी के हित में, वो काम किया जाएगा।
अगले एसीएस आएंगे तो क्या लग रहा है वो शिक्षा मंत्री की बात को सुनेंगे, क्योंकि ये तो नहीं सुन रहे थे अब तक।
सारे को सुनने पड़ते हैं, सारे को काम करने पड़ते हैं, नहीं तो उनको जिस तरह की दवा होती है वही दवा दिया जाता है।
तो आपने साफ तौर पे सुना, उनका कहना है कि देखिए यह जो है बिहार सरकार की प्रशासन नहीं है, वो केंद्रीय प्रशासन है, तो इसीलिए उन्हें समय समय से जो है बदला जाता है, लेकिन अगर नहीं सुनते हैं तो सरकार उनकी दवाई करती है। हमारी सरकार है कोई भी अधिकारी है उनको सुनना पड़ेगा। अब कोई भी शिक्षा विभाग के प्रमुख सचिव बनेंगे उनको भी सुनना पड़ेगा। अगर नहीं सुनेंगे तो उनकी भी दवाई होगी, जिस तरीका से K K Pathak की दवाई हो गई है। Kamlesh Kumar, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।